Daniel cell के लिए यहां पर हम इसको कैसे विवस्थित करेंगे देखिए Zinc फिर छोटी लाइन Zinc 2 प्लस डबल लाइन है फिर कॉपर 2 प्लस फिर सिंगल लाइन फिर कॉपर तो यह आपने cell का जो representation है वो सीख लिया है कि zinc जो है Zinc Sulphate में डूबा है और एक लवण सेतू है तो क्या होगा E copper 2 plus by copper ये representation का एक तरीका है equal to E0 copper 2 plus upon Cu plus RT upon 2F यहाँ 2 अलग से लिख दिये क्योंकि जो Daniel cell है वो specific हो गया वहाँ दो electronों का आदान प्रदान हो रहा है इसलिए 2F फिर ln copper 2 plus दूसरा हम ले रहे है E zinc 2 plus by zinc equal to E0 zinc 2 plus by zinc plus RT upon 2F log यहाँ भी हम लेते zinc 2 plus तो इन दोनों जो अर्द cell के लिए हमने नंस समिकरन अलग-अलग represent किया अब इसे E0 cell equal to E0 cathode minus E0 anode की आधार पर इसे लिखेंगे तो वो इस E0 cell equal to ER minus EL, R यहाँ right hand side और L यहाँ left hand side, right hand side में होता है cathode और left hand side में होता है anode इसलिए हम cathode minus anode भी लिखते हैं E cell equal to बड़े bracket के अंदर हमने लिखा E0 Cu2 plus by 2 plus RT upon 2F log copper 2 plus तो चुकि यहाँ copper cathode है minus anode की value लिखेंगे तो E0 zinc 2 plus by zinc plus RT upon 2F log यहाँ लिखा जा रहा है क्योंकि यहाँ पर natural log है और zinc 2 plus फिर यहाँ पर होगा दोनों को यदि हम थोड़ा सरल करेंगे common ले लेंगे कुछ चीजों को तो E0 copper 2 plus यहने cathode minus anode तो copper 2 plus by copper minus E0 zinc 2 plus by zinc यह representation का एक तरीका है यह E0 cell है Daniel cell के लिए plus RT upon 2F ln उपर copper 2 plus और नीचे zinc 2 plus तो उपर जो copper 2 plus है वो यहाँ पर हो गई ऑक्सीक्री तवस्था और यहाँ पर zinc है वो यहाँ पर हो गई अपचई तवस्था तो यहाँ चुकी plus sign है देखिए तो plus यहने positive उपर oxidized state यहाँ पर copper की value, copper की जो सांदरता है वो लिखा जाएगा और नीचे जो reduced state है यहने zinc जिस solution में उसकी सांदरता को यहाँ पर लिखा जाएगा तो अगर यहाँ पर हम कुछ values रख दें तो E cell बराबर E0 cell plus RT upon 2F log copper 2 plus upon zinc 2 plus तो यदि E0 cell की value रखेंगे Daniel cell के लिए तो वो होगा 1.10 तो यहाँ लिख सकते हम 1.10 Daniel cell के लिए easily plus 2.303 RT upon 2F log 10 base है तो इसलिए 2.303 से multiply हुआ log 10 base और उपर हम लिखेंगे Cu 2 plus और नीचे हम लिखेंगे zinc 2 plus इस पूरे समीकरण को यदि हम थोड़ा सा और सरल कर लें यदि हम सभी values के को put कर दें तो सभी मानों को रखने के बाद जो value आती है वो है 0.059 1.2 log उपर हमने लिखा copper 2 plus और नीचे हमने लिखा zinc 2 plus जो की दोनों electrode के लिए जिस solution में उनको डुबाया गया है उसके सांदरता पद को व्यक्त करता है तो numerical प्रश्न में भी जब हम नंसमीकरण बनाएंगे तो सांदरता पद के मानों को उपर और नीचे दोनों के लिए कैथोड हो चाहे एनोड हो उसके लिए रखेंगे बाकी इस तरफ का जो combination है वो ऐसा ही रहेगा याने e cell equal to e0 cell प्लस 0.059 एक बटा दो है यदि डेनियल cell है तो दो है यदि कोई दूसरा cell होगा तो वहाँ पर ये change भी हो सकता है तो हम उस समय सुत्र को अपन N करके भी लिख सकते है और log उपर क्या होगा उपर होगा ओक्सिक्रित अवस्था और न स्था स्थिरांक और नंस्ट समिकरण के मध्य संबंद को स्थापित करें उसके लिए एक एक एक्जामपल ले लेते हैं डेनियल cell का ही कि डेनियल cell को यदि लगूपतित कर दिया जाए तो यहाँ पर जो विद्धूधारा का प्रवा है वो तब तक बना रहेगा जब तक इ स्थापित होगी और इसल की वैल्यू जो है वो जीरो हो जाती है तो फिर किस तरह से साम्यावस्था इस्थिरांक और नंस्ट समिकरण एक दूसरे से संबंदित हैं यह हम जानेंगे जैसे यदि हम डेनियल cell को लेते हैं तो जिंक से इलेक्ट्रॉन निकलता है जिंक 2 प्लस प्लस कॉपर तो यदि द्रव्य अनुपाति क्रिया के नियम के अनुसार साम्यावस्था इस्थिरांक है यहाँ पर के सी बराबर उपर जिंक 2 प्लस और नीचे कॉपर 2 प्लस तो जो जिंक 2 प्लस और कॉपर 2 प्लस लिखा गया यहाँ पर जिंक और कॉपर जो सॉलिड है उसकी सांदरता को इकाई ले लिया गया, इसलिए केवल जिंक 2 प्लस अपॉन कॉपर 2 प्लस लिया गया, क्योंकि जो सामय वस्था इस्थिरांग हम ग्याद करते हैं, द्रव्य अनुपाती क्रिया के नियम के अनुसार, उसमें उत्पादों के मोलर सांदरताओं का गुडनफल और जो अभिकारक है उनके मोलर सांदरताओं के गुडनफल के अनुपात को हम केसी के द्वारा वेक्त कर रहे हैं, तो यहां जो zinc solid है या copper solid है उसको हम iqai, उसकी सांदरता को हम iqai के रूप में ले लेते हैं, तो kc बराबर zinc 2 plus upon copper 2 plus प्राप्त होता है, इस मान को हम जब समीकरण में रखें तो कैसा मान आएगा वो देखिए, कि यदि यहां पर साम्यावस्था के स्थिती है, यदि नंस समीक 2 plus और नीचे zinc 2 plus है, तो यहां plus है, तो इसलिए उपर copper 2 plus है और नीचे zinc 2 plus है, यदि यहां minus करेंगे, तो यहां E0 cell minus 2.303RT upon NF और log उपर zinc 2 plus और नीचे copper 2 plus, साम्यावस्था की स्थिती में, जो E cell का मान है, वो यहां 0 प्राप्त हुआ, तो E cell की जगा पे हमने लिखा 0 बरा 2.303RT upon NF log KC, log KC किसकी जगा पे लिख रहे हैं, zinc 2 plus और copper 2 plus के अनुपात की जगा हमने लिखा KC, तो यह जो KC का मान है, साम्यावस्था इस सिरांग के मान को दर्शा रहा है, यहां हमने minus sign लगा दिया, तो zinc 2 plus जो की पहले नीचे था, अब वो उपर चला गया, तो इसलि भी कर सकते थे, लेकिन आसान करने के लिए हमने सूत्र को इस तरह से change किया, सिर्फ चिन में परिवर्तन कर दिया, सामने हम plus की जगा पे minus कर दिया, तो अब हमारे पास जो संबंध आया, वो है E0 cell equal to 2.303RT upon NF log KC, और E0 cell equal to 0.0591 upon N log KC, अब 0.0591 हम काफी बार देख चुके हैं, कहां से आ रहा है ये वैल्यू, ये वैल्यू आता है, जब हम temperature 298 Kelvin लेते हैं, जब हम R कामान 8.314 लेते हैं, 92500 कुलाम, तो ये सब मानों को जब हम गुड़ा भाग करते हैं, तो हमारे पास जो मानाता है, वो है 0.0591, उस मान को हमने यहाँ पर सरल करके लिग दिया, त n, log kc, n इसलिए लिखा जा रहा है, यहां तो हम Daniel cell के लिए बात कर रहे हैं, तो हम n की जगा 2 भी करके लिखेंगे, तो भी सुत्र सही होगा, लेकिन इसके अलावा ये दी दूसरे किसी cell के लिए kc की value निकालनी हो, e0 cell की value निकालनी हो, तो ऐसी स्थिती में हम 2 नहीं क्योंकि वहाँ electron की संख्या बदल सकती है, तो log kc का मान आया, log kc बराबर e0 cell into n upon 0.0591, तो यह जो मान आया है, अब इस मान की सहायता से, हम यहां पर kc का मान निकाल सकते हैं, सामय अवस्था की गढ़ना कर सकते हैं, e0 cell की भी गढ़ना कर सकते हैं, यदि kc की value दी है, तो साधार पर हम उसकी भी गढ़ना कर सकते हैं, अब हम नंस्ट समीकरण से संबंधित कुछ संख्यात्मक प्रश्णों को समझते हैं, प्रश्ण पहला, निमन सेल की 298 Kelvin पर नंस्ट समीकरण एवं EMF या विद्युत्वाहक बल उसके लिए लिखिये, e0 magnesium 2 plus by mg equal to minus 2.307 volt और e0 copper 2 plus by copper equal to plus 0.34 volt यहाँ पर जो सेल है, वो है magnesium, magnesium 2 plus उसका सांद्रन 0.10 मलो, 0.01 M, फिर double line जो लवण सेतु है, copper 2 plus के लिए सांद्रता है, 0.0001 M और एक सिंगल लाइन जो की यहाँ पर boundary की तरह है, ठोस और विलियन के मद्ध है, तो यह copper है एनोड पर होने वाली सेल भी करिया होगी, mg equal to mg2 plus plus 2 electron कैथोड पर होने वाली सेल भी करिया, copper 2 plus plus 2 electron equal to copper दोनों के लिए net cell reaction होगा, magnesium plus copper 2 plus equal to mg2 plus plus cu EMF ग्याद करने के लिए जो सूत्र है, E equal to E0 cell minus 0.0591 upon 2 log mg2 plus upon copper 2 plus तो E0 cell पहले ग्याद करेंगे E0 cathode minus E0 anode करके तो cathode यहाँ पर copper है, तो 0.34 minus minus 2.307 यह magnesium यहाँ पर यह magnesium anode है तो हमारे पास जो मानक इलेक्ट्रोड विभो E0 का मानप्राप्त होता है, वह है 2.71 volt इस E0 के value को जब हम इस सूत्र में रखेंगे तो 2.71 minus 0.0591 upon 2 log 0.001 by 0.0001 एक रमशह magnesium एवं copper के सांद्रता को व्यक्त करता है जब हम इसे सरल करेंगे तो उपर दश्मलों के बाद 3 अंग है और नीचे दश्मलों के बाद 4 अंग है तो इसे हम सरल कर लेंगे दश्मलों को काट देंगे तो 1 0 उपर लगा देंगे तो ये दश्मलों के बाद उपर भी 4 अंग होगा और दश्मलों के बाद नीचे भी 4 अंग हो जाएगा तो अब हमारे पास जो सरल्तम सूतर आएगा वो होगा 2.71 माइनस 0.0295 क्योंकि हल करेंगे 0.00591 को जब 2 से भाग देते हैं तो मान आता है 0.00295 लोग 10 लोग 10 की वैल्यू एक होती है 2.71 माइनस 0.0295 इक्वल टू यहने यहाँ EMF कैलकुलेट करने पर आएगा 2.68 वोल्ट नंस्ट समिकरंट से समबंदी दी एक और प्रश्न हम देखेंगे प्रश्न दूसरा निमन सेल की 298 केलवीन पर नंस्ट समिकरंट एवं EMF लिखिए SN SN2 प्लस 0.050 M डबल लाइन है जो लवन्ट सेतू को दर्शारा है H प्लस 0.020 M और H2 जो की 1 बार है और प्लेटिनम चुकि हाइडरोजन इलेक्ट्रोड है तो इस तरह से प्रतरशित किया गया हाइडरोजन इलेक्ट्रोड को हाइडरोजन गैस है जो की प्लेटिनम पर अधिशोशित होता है तो यहाँ पर जो टिन है SN है उसके लिए E0 की वैल्यू दी हुई है माइनस 0.14 वोल्ट एनोड पर होने वाला जो रियक्शन है उसे दर्शाय जाएगा SN इक्वल टू SN2 प्लस प्लस 2 इलेक्ट्रोन क्योंकि इलेक्ट्रोन निकल रहा है अक्सी करुन की क्रिया हो रही है इसी तरह से जो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है वो यहां कैथोड की तरह कारे कर रह है उसपे अपचैन की क्रिया हो हो रही है तो 2H प्लस 2 इलेक्ट्रोन is equal to H2 तो नेट सेल रियक्शन होगा SN plus 2H plus equal to SN2 plus plus H2 EMF ग्याद करने पर EMF बराबर E0 cell माइनस 0.0591 बाइ 2 लोग SN2 प्लस अपॉन H प्लस और स्क्वाइर यह जो H प्लस के उपर स्क्वाइर लिखा है यह बैलेंस करने के लिए लिखा है चुकि SN द्वारा दो इलेक्ट्रोन दिया जारा है हाइड्रोजन के दो आयन दो इलेक्ट्रोनों को ग्रहन करते हैं इसलिए H प्लस का सांद्रन जब लिखते हैं तो H प्लस के उपर हम घात में दो लगाते हैं जिससे यह बैलेंसिंग को शो करता है E0 cell जब हम इसके लिए निकालते हैं याने मानक अवस्था में E0 cell E0 cathode माइनस E0 anode तो यहां पर cathode यहां hydrogen electrode है तो इसके लिए value है 0.00 माइनस एनोड यहां 10 है तो 0.14 माइनस में है यह value अब इसको जब हल करते हैं तो हमारे पास E0 का मान प्राप्त होता है वह है 0.14V अब EMF ग्याद करते हैं इस मान को रखते हैं तो यह में बराबर 0.14 माइनस 0.095 लोग उपर हमने लिखा यहां पर 10 के लिए सांधरन यहां 0.05 और यहां नीचे हमने लिखा 0.02 और स्क्वाइर तो इसको जब हल करते हैं तो हल करने पर हमारे पास आता है 0.14 माइनस 0.0295 लोग 125 लोग यहां 125 है उसको हम जब ग्याद करेंगे तो क्या वैल्यू आती है देख लेते हैं यहां 0.14 माइनस 0.0295 यह वैल्यू कहां से आई 0.0295 हमारे पास आई जब हमने 0.0591 को 2 से भाग दिया तो हमारे पास वैल्यू आई 0.0295 जब हम 125 का लोग देखते हैं तो 125 का जो पूर्णांश है वो होगा दो और लोग टेबल में हम 12 का पाँच देखेंगे तो मान है दश्मलो शुन्य नौ छे नौ तो 125 को हम दो पाट में देखेंगे पूर्णांश और अपूर्णांश पूर्णांश के लिए हम नंबर कितने हैं वो देखते हैं तो टोटल नंबर यहां 3 है 125 में तो उसका जो पूर्णांश होगा वो एक घटा देंगे तो 3 में से एक घटा आये तो 2 आया तो पूर्णांश हो गया 2 फिर दश्मलो लगाएंगे और 12 का पाँच लोग टेबल में देखेंगे यानि अपूर्णांश पार्ट को देखने के लिए हम लॉक टेबल का प्रियोग करते हैं तो बारा का पांच देखने पर आता है दश्मलो शुन्य नौ छे नौ जब हम दोनों को गुडा करेंगे 0.0295 को 2.0969 से तो वैल्यू आती है 0.062 यहाँ पर 0.14 जो हमारे पास E0 सेल की वैल्यू आई थी उसमें से इस मान को घटाते हैं घटाने पर जो मान आता है 0.078 वोल्ट अब हम देखेंगे कि मानक विद्यूत वाहक बल यानि E0 सेल कैसे केसी से या साम्यावस्था इस्थिरांग से संबंदित है इसी सुत्र की साहता से हमें एक और सुत्र प्राप्त हो जाएगा चलिए देखते हैं कि यदि हमारे पास मुक्तूर्जा परिवर्तन जो मानक मुक्तूर्जा परिवर्तन हमने ग्याद किया था कि minus delta G0 मानक मुक्तूर्जा परिवर्तन याने मानक मुक्तूर्जा में कमी बराबर NF E0 cell तो यदि हमारे पास E0 cell का मान है RT upon NF log KC जो अभी हमने ग्याद किया तो इस मानक मुक्तूर्जा परिवर्तन वाले सूत्र में हम E0 cell की value को रख देते हैं तो अब हमारे पास जो सूत्र है वो है minus delta G0 equal to NF into RT upon NF log KC log यहाँ पर ln KC के रूप में भी हम इसे लिख सकते हैं और log KC के रूप में भी लिख सकते हैं क्योंकि अभी हम पूरी values को नहीं लिख रहे हैं तो अब सूत्राया delta G0 equal to minus RT log KC natural log है क्योंकि यहाँ पर जो NFA NFA यह दोनों कट जाता है तो मानाता है minus RT log KC इस minus sign को हम delta G की तरफ से दूसरी तरफ ले गए तो इसलिए delta G0 equal to minus RT log KC यदि यहाँ पर log 10 बेस लिया जाएगा तो सामने 2.303 से हम multiply कर सकते हैं तो delta G0 equal to minus 2.303 RT log 10 KC तो इस प्रकार से यह value जो है वो बताती है कि कैसे KC यहने साम्या वस्था इस्थिरांग सेल के विद्धुत वहागबल से संबंदित हैं तो इन प्रशनों की सहायता से हम किसी भी सेल के लिए साम्या वस्था इस्थिरांग की गढ़ना कर सकते हैं सेल विभो की भी गढ़ना कर सकते हैं तो इससे संबंदित संख्यात्मक प्रशनों पर भी हम चर्चा करेंगे अब हम एक और प्रशन देखते हैं घडियों एवं युक्तियों में अत्यधिक उपयोग में आने वाली बटन सेलों में निम्न लिखी तभी करिया होती है Zinc equal to Zinc 2 plus plus 2 electron E0 की value दी हुई है minus 0.76 volt Ag2O plus H2O plus 2 electron is equal to 2 Ag plus 2 OH minus E0 की value है plus 0.34 volt इसको complete करेंगे तो जो सेल अभिकरिया है वो है Zinc plus Ag2O plus H2O is equal to Zinc 2 plus plus 2 Ag plus 2 OH minus complete जो सेल के लिए value आती है E0 equal to 1.104 तो इस अभिकरिया के लिए आपको ग्याद करना है delta G0 एवं E0 इसके लिए हम सबसे पहले फिर से reaction को पुना लिखते हैं कि Zinc से Zinc 2 plus बना plus 2 electron तो इसके लिए मान है 0.10 मलों minus 0.76 volt Ag2O plus H2O plus 2 electron is equal to 2 Ag plus यहाँ पर बना 2 OH minus तो E0 की value है 0.34 volt आनोड और cathode की value दी हुई है तो E0 cell equal to E0 cathode minus E0 आनोड तो हमारे पास जो value आती है वो है 1.10 volt जब E0 का मान हमें पता चल गया तो अब हम आसानी से delta G0 अर्थात मान कवस्था में मुक्तूर्जा परिवर्तन सेल विभो के संबन के साथ वो हम लिखेंगे delta G0 equal to minus NFE0 तो N यहाँ जोकि 2 electronों का आदान प्रदान हुआ है तो N की जगा हमने लिखा 2 और F यहाँ पर फेराडे को शो कर रहा है तो फेराडे यहाँ पर वेल्यू होगी 96500 कुलाम और E0 का मान प्राप्त हुआ है 1.10 volt कल्कुलेट करने पर जो एंसर आता है वो है minus 2.123 into 10 to the power 5 joules तो delta G0 एबम E0 के संबन्ध को दर्शाने के लिए यह सूतर है delta G0 equal to minus NFE0 एवम एक और प्रश्न देखेंगे दी गई अभिक्रिया के लिए साम्या अवस्था स्थेरांग एवम प्राप्त होने वाली अधिक्तम कारे की गढ़ना कीजिए zinc plus copper 2 plus is equal to copper plus zinc 2 plus तो zinc के लिए value है minus 0.76 और copper के लिए value है 0.34 और faraday value दिये हुआ है 96,500 कुलामपर मोल और यहाँ पर साम्या वस्था की गढ़ना करनी है हमें तो cell को लिखने का जो तरीका है वो zinc, फिर एक line, फिर zinc 2 plus, double line, फिर copper 2 plus, single line, copper तो यहाँ पर E0 cell याद करेंगे तो चुकि यहाँ डेनियल cell की ही बात हो रही है तो E0 cell की value हम calculate करेंगे तो 1.10 volt ही आता है यहाँ हम मान रखते हैं delta G0 is equal to minus NF E0 फिर से उसी तरह से मानों को रखेंगे चुकि दो electronों का आदान प्रदान हुआ है तो minus 2 into 96500 into 1.10 तो मान आता है minus 212300 joule per mole delta G0 के लिए value है delta G0 एवं साम्यावस्था इस्थिरांक का जो सूत्र है उनके संबंद के लिए वह है delta G0 equal to minus 2.303RT log Kc delta G0 equal to minus 212300 joule per mole हमें प्राप्त हुआ है R की value है 8.314 joule per kelvin per mole temperature 298 kelvin सभी मानों को यहां रखते हैं minus 212300 equal to minus 2.303 into 8.314 into 298 into log Kc यहां पर चुकी हम LOG log लिख रहे हैं तो log 10 आधार को शो कर रहे हैं यहां सामने हमने 2.303 से multiply किया इसी कारण से जब हम LOG केसी को calculate करेंगे तो 212300 by यहां पर मानाता है 2.303 into 8.314 into 298 सब कुछ calculate करने के बाद जो answer आता है वो 37.2074 चुकी यह मान log केसी का है और हमें चाहिए केवल केसी तो log केसी के मान से हम anti-log को calculate करेंगे तो केसी की value आईगी तो केसी की value के लिए जो आई हुई value है 37.2074 जो की log केसी की value है और अभी हम सिर्फ केसी निकालना है तो दिये गए जो मान आया है उस मान का हम anti-log देखेंगे तो anti-log देखने के लिए 0.2074 को हम टेबल में देखेंगे 0.20 का 7 देखेंगे और 4 उसके mean difference पे देखेंगे जोनों को जोड देंगे और 10 to the power उसके घात में हमने 37 को लगा दिया तो इस तरह से anti-log की गढ़ना कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर पूर्णाश और अपूर्णाश पार्ट जो है दोनों आ गया है तो यहाँ जो anti-log टेबल होता है वो अपूर्णाश पार्ट से ही start करना है देखना निमने लिखित अभिक्रियाओ वाले गैलवेनी सेल का मानक सेल विभव ग्याद कीजिए यहाँ पर प्रश्ण है 2Cr plus 3CD2 plus equal to 2Cr3 plus plus 3CD E0 क्रोमियम के लिए है माइनस 0.74 और E0 कैडमियम के लिए है माइनस 0.40 EMF ग्याद करेंगे E0 कैफोड माइनस E0 एनोड कैफोड से एनोड यहाँ पे माइनस करेंगे तो जो मान हमारे पास آया है चुकि दोनों ही E0 का मान जो है दोनों एलेक्ट्रोड के लिए E0 का मान माइनस में है तो माइनस 0.40 माइनस फिर माइनस 0.74 सब कैल्कुलेट करने के बाद जो मानाया है वो है 0.34 वोल्ट ये हमें प्राप्त हुआ EMF का मान अब डेल्टा G0 इक्वल टू होता है माइनस NFE0 सेल N यहाँ पर इलेक्ट्रोनों की संख्या जो है वो 6 है कैसे 6 है देखिए उपर रियक्षन में 3CD2 प्लस है और दूसरी तरफ हो रहा है 2CR3 प्लस तो 2 इंटु 3 और 3 इंटु 2 और 3 इंटु 2 यहाँ पर आ गया 6 तो 6 इलेक्ट्रोन है यहाँ पर आदान प्रतान के लिए तो 6 इंटु 96500 गुणा 0.34 जो की EMF आया है हमारा तो देल्टा जी जीरो की वैल्यू प्राप्त हुई माइनस 196860 जूल पर मोल जब हमारे पास देल्टा जी जीरो की वैल्यू आ जाती है तब हम के सी का मान भी आसानी से ग्याद कर सकते है माइनस डेल्टा जी जीरो इक्वल टू 2.303 आर्टी लॉग के सी ये सूतर है डेल्टा जी जीरो या माइनस डेल्टा जी जीरो की जो मान है वो आया है यहाँ पर लिखेंगे माइनस 196860 फिर माइनस 2.303 आर्टी लॉग के सी तो माइनस माइनस यहाँ पर कैंसल हो गया पूरा कैलकुलेशन कर लेते हैं तो वैल्यू आती है लोग केसी के लिए 34.5014 चुकि केसी ग्याद करना है तो इस वैल्यू का हम एंटी लोग लेंगे तो केसी इक्वल टू एंटी लोग 34.5014 केसी ग्याद करते हैं तो इसका एंटी लोग टेबल में वैल्यू पूट करेंगे तो 3.192 इंटू 10 तू दी पावर 34 तो एंटी लोग टेबल में हम 0.50 का 1 देखेंगे और 0.50 का ही मीन डिफरेंस में 4 देखेंगे दोनों वैल्यूस को जोड देगे जोडने के बाद इस एंटी लोग टेबल में जो पूर्णाज पाठ है उसको हम घात के रूम में दश्मलों के अधार पर और घात में किस तरह से लगाया है वो देखेंगे kc equal to 3.192 into 10 to the power 34.